एक बार की बात है, दो खरगोश थे। एक का नाम वाइसी था और दूसरे का नाम फुली। वाइसी अपने नाम के अनुसार वाइसी यानी बुद्धिमान था और फुली अपने नाम के अनुरूप फुलिश यानी बेवकूफ़। दोनों में गहरी दोस्ती थी। एक दिन उन्हें गाजर खाने का बड़ा मन किया और वे फौरन इसकी खोज में निकल पड़े। कुछ दूर चलने पर उन्हें अगल बगल दो गाजर दिखे। एक गाजर के ऊपर बड़ी बड़ी पत्तियाँ लगी थीं, जबकि दूसरे की पत्तियाँ काफ़ी छोटी थीं। फूली बिना देर किए बड़ी पत्तियों वाले गाजर के पास दौड़ा और उसे उखाड़ते हुए कहने लगा, ये मेरा है, ये वाला मेरा है। वाइसी उसकी हरकतों को देखकर मुस्कुराया और बोला, ठीक है भाई, तुम उसे ले लो, मैं बड़ा वाला ले लेता हूँ। उसने गाजर उखाड़ा तो सचमुच में फुली के गाजर से बड़ा था। ये देखकर फुली को बड़ा आश्चर्य हुआ और वे बोला, लेकिन मेरे गाजर के पत्ते तो काफ़ी बड़े थे। तुम गाजर के पत्ते देखकर उसकी साइज़ का अनुमान नहीं लगा सकते, वाइशी ने समझाया। गाजर चटकर दोनों दोस्त आगे बढ़े। थोड़ी दूरी पर उन्हें फिर से दो गाजर दिखाई दिए। फुली बोला, जाओ, इस बार तुम अपना गाजर चुन लो। वाइसी बारी बारी से दोनों गाजरों के पास गया और सावधानी से उन्हें देखने लगा। उसने उसके पत्ते भी छुए और कुछ देर सूंघने के बाद बड़े पत्तियाँ वाले गाजर को चुन लिया। फूली आश्चर्य में पड़ गया और फिर बोला, ये क्या तुमने इस बार छोटा गाजर क्यों चुन लिया? मैंने छोटा नहीं, बड़ा गाजर चुना है, वाइसी ने जवाब दिया। इस सच और सचमुच इस बार भी वाइसी का ही गाजर बड़ा था। फूली कुछ नाराज़ होते हुए बोला, लेकिन तुमने तो कहा था जिसकी पत्तियाँ बड़ी होती हैं वो गाजर छोटा होता है। वाइसी ने हँसते हुए जवाब दिया, ना ना, मैंने तो बस इतना कहा था, तुम गाजर पत्तियाँ देखकर उसकी साइज़ का अनुमान नहीं लगा सकते। कोई भी चुनाव करने से पहले सोच विचार करना ज़रूरी है। फूली ने हामी भरी और फिर दोनों ने गाजर के मज़े उड़ाए और आगे बढ़ने लगे और एक बार फिर तीसरी बार भी उन्हें अलग अलग साइज़ की पत्तियों वाले गाजर दिखे। फूली कुछ कंफ्यूज दिख रहा था, उसे समझ में नहीं आ रहा था वो क्या करे। तभी वाइशी ने उसे कहा, पहले वो पहले अपना गाजर चुन सकता है।
बेचारा फूली धीरे धीरे आगे बढ़ता है और गाजर का निरीक्षण करने का दिखावा करता है। उसे समझ नहीं आता कि कौन सा गाजर चुने और वे वह मायूस हो जाता है। वाइसी की ओर देखता हुआ कहता है, वाइसी मुस्कुराता है और कूदकर गाजर के पास पहुँच जाता है। वे उन्हें सावधानी से देखता है और फिर एक गाजर उखाड़ लेता है। फूली चुपचाप दूसरे गाजर की ओर बढ़ने लगता है। तभी वाइसी उसे रोकते हुए कहता है, नहीं फूली, ये वाला गाजर तुम्हारा है। फूली वाइसी की तरफ देखते हुए उदासी भरे शब्दों में बोला, लेकिन इसे तो तुमने चुना है और ये ज़रूर दूसरे वाले से बड़ा होगा। मुझे नहीं पता तुम ये कैसे करते हो, शायद तुम मुझसे अधिक बुद्धिमान हो। इस पर वाइसी ने हाथ थामते हुए कहा, फूली, उस बुद्धि का क्या लाभ जिसे मैं अपने दोस्त की मदद न कर सकूँ। तुम मेरे दोस्त हो और मैं चाहता हूँ कि तुम ये गाजर खाओ। एक बुद्धिमान खरगोश जिसका पेट भरा हो पर उसका कोई दोस्त न हो, क्या सचमुच बुद्धिमान कहलाएगा? सही कहा फूली ने उसे गले लगाते हुए कहा। और फिर दोनों दोस्त गाजर खाते खाते अपने घर को लौट गए। तो गाइस, ईश्वर ने हमें जो भी स्किल्स दी हैं उनका सही इस्तेमाल इसी में है कि वे औरों की मदद में काम आए। सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए काम करने वाले लोगों के पास पैसा हो सकता है, प्रसन्नता नहीं। इसीलिए अगर कोई ऐसा है जिसकी लाइफ आपकी मदद से बेहतर बन सकती है तो उसकी मदद ज़रूर करनी चाहिए।